Chapter seventeen of cruel secret gangster. Avani चाहती थी कि ये रात कभी ख़त्म ही ना हो, क्योंकि अगली सुबह उसे ई एस इंडस्ट्रीज़ जाना पड़ेगा और आहान के साथ उसे रहना पड़ेगा। पर वक्त कहाँ किसी के लिए रुकता है। ऐसे ही वक्त बीत गया और अगली सुबह हो गई। अगली सुबह अवनी ऑफ़िस जाने के लिए रेडी हो रही थी। तभी वो अपने कबर्ड में से एक नी लेंथ फ्रॉक निकालती है। तभी उसके दिमाग में कुछ आता है और वो नी लेंथ फ्रॉक को वापस से उसके कबर्ड में रख देती है और उस पर से एक रेड कलर का बहुत ही सुंदर सा सूट निकालती है और अपने आप से कहती है हाँ मैं इसे पहन के जाती हूँ क्योंकि आहान ने हमेशा मुझे वेस्टर्न ड्रेस में देखा है और आज जब मैं इंडियन ड्रेस पहन के जाऊँगी तो शायद उसे लगे कि मैं अवनी नहीं हूँ। अवनी ऐसा इसलिए कह रही थी क्योंकि पाँच साल पहले जब भी अवनी आहान से मिलती थी, वो हमेशा वेस्टर्न ड्रेस पहनती थी। पर आज जब वो इंडियन ड्रेस पहनेगी तो हो सकता है आहान को उस पर शक हो। इतना सोचकर ही अवनी वो रेड सूट लेकर तैयार हो जाती है और बिल्कुल इंडियन लुक की तरह रेडी होकर बाहर आती है। माथे पे एक काले कलर की छोटी सी बिंदी, सिल्वर कलर के कानों में झुमके, बालों को यूँ ही खुला छोड़ रखा था, बस आगे से उसका पफ बना कर रखा था। वो बहुत सुंदर लग रही थी। अवनी जैसे ही रूम से बाहर आई, सुमित उसको देखता है और उसके पास जाता है और कहता है, अवनी, ये तू है? <laughs> अवनी सुमित को घूर कर देखती है। सुमित कहता है, <laughs> वाह यार, आज तू लड़की कैसे बन गई? इतना कहकर सुमित ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। अवनी उसे घूर कर देखती है। थोड़ी देर में सुमित चुप होता है। आर्यन भी तब तक वहाँ पर आ जाता है। जैसे ही आर्यन अपनी मम्मी को इस सुंदर से इंडियन लुक में देखता है, वो जल्दी से अपनी के पास आता है और उसे अपने गले लगा लेता है और कहता है, अरे वाह मम्मा, आप कितने अच्छे लग रहे हो। अवनी भी आर्यन को बड़े प्यार से कह दिया, थैंक यू आर्यन। अब चलो, आपको स्कूल जाना है ना? आर्यन धीरे से अपना सर हाँ में हिलाता है। सुमित आर्यन का हाथ पकड़ता है और अवनी से कहता है, मैं ऑफ़िस जा रहा हूँ तो इसे स्कूल छोड़ दूँगा और अवनी तू ना एक्स्ट्रा चाबी ले लेना, ठीक है? अवनी अपना सर हाँ में हिलाती है। सुमित मुस्कुराता है और आर्यन का हाथ पकड़कर वहाँ से चला जाता है। कुछ ही देर में अवनी भी अपार्टमेंट को लॉक कर कर ई एस इंडस्ट्रीज़ की ओर बढ़ जाती है।
कुछ ही देर में अवनी उस बड़ी सी बिल्डिंग के पास पहुँचती है और एक लंबी सांस लेती है और खुद को रेडी कर कर उस बड़ी सी बिल्डिंग के अंदर चले जाती है। अवनी जानती थी कि उसे क्या काम करना है, इसीलिए वो काउंटर पर कुछ नहीं कहती और वो सीधा आहान के कैबिन की ओर बढ़ जाती है। पर जैसे ही वो काउंटर से होते जा रही थी, वहाँ पर लड़के तो क्या, लड़कियाँ भी अवनी को देखकर चल रही थी। आखिर आज अवनी इतनी सुंदर जो लग रही थी। लाल कलर के सूट पे उसका रंग और ज़्यादा निकल रहा था। थो आधा दुपट्टा जो ज़मीन पर लहरा रहा था और वो किसी राजकुमारी की तरह लग रही थी। अवनी लिफ्ट में जाती है और फिफ्टी फ्लोर का बटन क्लिक करती है। कुछ ही देर में लिफ्ट फिफ्टी फ्लोर पर आकर रुकती है। अवनी लिफ्ट से बाहर आती है और उस बड़ी से कैबिन को देखती है और एक लंबी सांस लेती है और उस कैबिन को नॉक करती है और कहती है, मैं कम इन? कैबिन के अंदर जो आहान चेयर पर बैठकर कुछ फ़ाइल चेक कर रहा था, अवनी की आवाज़ सुनकर उसके चेहरे पे एक छोटी सी मुस्कान आती है और वो कहता है, कम इन। अवनी धीरे से उस डोर को खोलती है और अंदर चले जाती है। आहान अभी भी फ़ाइल में देख रहा था। अवनी धीरे से उसके डेस्क के सामने आकर खड़ी हो जाती है। आहान अभी भी फ़ाइल में ही देख रहा था। अवनी उसके सामने खड़ी होती है और कहती है, सर आपका शेड्यूल आज ये है कि आज आपको नून में मिस्टर शर्मा से मीटिंग करनी है, क्योंकि उन्होंने जो भी बॉक्सेस दिए हैं उनमें कुछ डिफेक्ट है और इसके बाद आपकी आज कोई मीटिंग नहीं है। इतना कहकर अपनी चुप हो जाती है और वो फ़ाइल बंद कर कर आहान के डेस्क पर रख देती है। आहान अभी भी अपनी फ़ाइल में ही देख रहा था। जैसे ही अपनी अपनी बात कंप्लीट करती है, आहान अपनी नज़र उठाकर अपनी को देखता है। जैसे ही वो अपनी को देखता है, वो अपनी पलकें झपकाना भूल जाता है। आज पहली बार आहान ने अपनी को इंडियन लुक में देखा था और इंडियन लुक में भी अपनी इतनी ज़्यादा सुंदर लग रही थी कि आहान के पास अपनी की तारीफ़ करने के लिए शब्द नहीं थे। कितनी फुर्सत से बनाया है तुम्हें रब ने। अवनी को देखते देखते आहान के मन से बस एक ही आवाज़ आती है और वो कुछ कह नहीं पाता और वो बस एक दर्द। अवनी की नज़र अभी झुकी हुई थी, वो टेबल पर अच्छे से फ़ाइल को जमा रही थी। जैसे ही अवनी को ये लगता है कि कोई उस पर नज़र रखे है, अवनी अपनी नज़र उठाती है और आहान को देखती है। आहान उसे ही देख रहा होता है। अगले ही पल आहान अवनी का हाथ पकड़ता है और उसे अपने साथ अपनी चेयर पर अपनी गोद में बिठा लेता है। अवनी हैरानी से आहान को देखती है। अवनी आहान की गोद में से उठने की नाकाम कोशिश करती है। तभी आहान कहता है, तुम आज इतनी ज़्यादा तैयार मेरे लिए हुई हो ना?
अवनी आहान को हैरानी से देखती है और अपनी नज़रें इधर उधर फिराते हुए कह दिया, नहीं, ऐसा नहीं है। मैं हमेशा ऐसे कपड़े पहनती हूँ। मुझे लगता है कि आपकी अवनी ज़रूर ऐसे कपड़े नहीं पहनती होगी, इसलिए आपको ऐसा लगा। अवनी की बात सुनकर आहान को अब जाकर पता चलता है कि अवनी ने इंडियन लुक क्यों लिया है, पर कुछ भी हो, अवनी लग बहुत ही सुंदर रही थी। आहान धीरे से अवनी के चेहरे के करीब आने लगता है। अवनी आहान को देखती है और कहती है, क्या कर रहे हैं आप? छोड़िए। अवनी आहान की गोद में से उठने की कोशिश करती है, पर आहान अपना एक हाथ अवनी के चेहरे पे फिराता है और उसके आ रहे बालों को उसके कान के पीछे करता है और उसके होठों की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। जैसे ही वो अवनी को किस करता, उससे पहले कैबिन का डोर ओपन होता है और उसमें से मुस्कुराती हुई और इतराती हुई ईशानी अंदर आती है और आहान और अवनी तो बस एक दूसरे में ही कहीं खोए हुए थे और ईशानी का चेहरा तो देखने लायक था। कोई भी उसे देखता तो जैसे हज़ारों तरह के एक्सप्रेशन उसके चेहरे पे एक साथ आ गए हो। वो गुस्से में अपना पैर पटकती है और कह दिया, आहान! ईशानी की आवाज़ सुनकर अवनी और आहान दोनों ईशानी को देखते हैं और जो अवनी अभी आहान के गोद में बैठी थी, उसका चेहरा तो पूरा शर्म से लाल हो गया था। वो जल्दी से आहान की गोद में से उठने की कोशिश करती है, पर आहान कहाँ उसे उठने देने वाला था। तभी अवनी अपना एक नाखून आहान के आहान के कलाई पर ज़ोर से चबाती है, जैसे आहान के मुँह से एक छोटी सी चीख निकलती है और आहान की पकड़ अवनी पर थोड़ी ढीली होती है। इसी का फ़ायदा उठाकर अवनी आहान के गोद में से उठ जाती है। आहान अवनी को घूर कर देखता है और ईशानी जो अवनी को गुस्से में घूर कर देख रही थी, दोनों की नज़र अपने ऊपर तापिश होता हुआ देख अवनी और ज़्यादा डर गई थी, इसलिए वो जल्दी से कह दिया, आ, वो वो गलती से मैं गिर गई थी, सॉरी। इतना कहकर अवनी जल्दी से अपना बैग उठाती है और वहाँ से चले जाती है। जैसे ही अवनी कैबिन से बाहर जाती है, ईशानी गुस्से में आहान से कुछ सवाल पूछती है, पर आहान कहाँ ईशानी को अच्छे से कुछ बताने वाला था और अब ईशानी को और ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, आहान पर भी और अवनी पर भी। वो गुस्से में अपने पैर पटकते हुए उस कैबिन से बाहर चले गई। तभी कैबिन में बैठे आहान की नज़र अपने हाथों की कलाई पर जाती है, जहाँ पर अभी कुछ देर पहले ही अवनी ने अपने नाखून को छुपाया हुआ था और जिसकी वजह से आहान के हाथ पर एक छोटा सा लाल कट लग गया था। आहान मुस्कुराता है और अपने हाथ को अपने होंठ के पास ले जाकर वहाँ पर किस कर लेता है। टू बी कंटिन्यूड, क्या होगा आगे और अब क्या करेगी ईशानी, जानने के लिए सुनते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।
Chapter 18 of cruel secret gangster. Avni जल्दी से अहान के कैबिन से बाहर आती है और उसी फ्लोर के अहान के असिस्टेंट वाले कैबिन में चले जाती है। एक्चुअली अहान के असिस्टेंट का कैबिन भी अहान के फ्लोर पर ही बना था और असिस्टेंट का कैबिन पूरा ग्लास का बना हुआ था, जिसे अहान अपने कैबिन में से बैठकर साफ देख सकता था। अवनी जल्दी से अंदर जाती है और ख़ुद को रिलैक्स करने की कोशिश करती है और कहती है, अवनी रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। यार अवनी क्या करा तूने? तू ये सोच रही थी कि अगर तू सूट पहन कर आएगी तो आहान को तुझ पर शक होगा। अरे यार, अवनी को अब खुद पर बहुत गुस्सा आ रही थी। वो ज़ोर से चिल्लाना चाहती थी पर वो ऐसा कुछ नहीं कर सकती थी। अपना ध्यान भटकाने के लिए अवनी काम करने लगती है और वो चेयर पर बैठ जाती है और एक के बाद एक फ़ाइल देखने लगती है, जैसे वो सारे काम आज ही कर लेना चाहती हो। कैबिन में बैठा आहान बड़े ध्यान से अवनी को देख रहा था और अवनी की हर एक हरकत को नोटिस कर रहा था और मुस्कुरा भी रहा था। तभी उसे अवनी को अपने पास बुलाना था। तभी वो अपने पास में रखी एक रिंग पर क्लिक करता है और अवनी के कैबिन में एक बैल की आवाज़ आती है। अवनी उस बैल को सुनकर कहती है, अब क्या हुआ, अब क्यों बुला रहा है ये? इतना कहकर अवनी अपने आप को रिलैक्स करती है, इस बात से अनजान कि अहान उसे ही देख रहा है और मुस्कुरा रहा है। असल में कैबिन से अंदर का बाहर कुछ नहीं दिखता था, पर बाहर से कैबिन की हर एक चीज़ दिखती थी, जिस बात से अवनी अभी तक पूरी तरह से वाकिफ़ नहीं हुई थी। अवनी अपने आप को रिलैक्स करती है और जल्दी से अपने कैबिन से निकलकर अहान के कैबिन के बाहर जाती है और कहती है, मैं कम इन सर? अहान कहता है, कम इन। अवनी धीरे से डोर खोलकर अहान के कैबिन में जाती है। अहान अपने कैबिन के सोफे पर बैठा था। जैसे ही वो अवनी को देखता है वो जल्दी से अपनी कलाई पकड़ता है और कहता है, आह मुझे दर्द हो रहा है। अवनी अहान को देखती है और धीरे से उसके पास जाती है और कहती है, क्या हुआ सर? अहान अवनी को देखता है और अपनी कलाई अवनी की तरफ बढ़ा देता है। अवनी अहान की कलाई को देखती है पर उसे कुछ नज़र नहीं आता और वो कहती है, क्या हुआ सर? अहान को थोड़ा अजीब लगता है और वह हिचकिचाते हुए कहता है, देखो तुम्हारी वजह से मुझे कितनी चोट लग गई।
अवनी हैरानी से आहान को देखती है और अगले ही पल वो आहान की कलाई पकड़ लेती है और आहान की कलाई को बड़े ध्यान से देखने लगती है। आहान तो बस अपनी आँखें बंद कर अपनी के सॉफ्ट हाथों को फील कर रहा था। कुछ ही देर में अवनी को आहान की कलाई पर एक छोटा सा कट नज़र आता है और उसे याद आता है कि ये कट उसकी वजह से ही लगा है और वो अपने आप से कहती है, इतना छोटा सा तो कट है, ऐसे कर रहे हैं जैसे आसमान टूट पड़ा हो। तभी अवनी आहान को देखती है और कहती है, ठीक है सर, मैं आपके लिए अभी फ़र्स्ट एड बॉक्स लेकर आती हूँ। आहान मुस्कुराकर अवनी को देखता है। अवनी जल्दी से उसी कैबिन से एक फ़र्स्ट एड बॉक्स निकालती है और आहान की तरफ़ आती है और उसके सामने सोफे पर बैठ जाती है और आहान की कलाई पर बड़े ध्यान से एक छोटा सा ट्यूब लगाती है और उसके ऊपर बैंडेज लगा देती है। था तो वो बस एक छोटा सा कट, पर अवनी ये बड़े ध्यान से कर रही थी क्योंकि अगली बार आहान इसे ये कहकर वापस ना बुलाए कि ये बैंडेज अच्छे से नहीं हुई है, इसलिए वो बड़े ध्यान से आहान ये बैंडेज कर रही थी। आहान बस अवनी के प्यारे से चेहरे को देखे जा रहा था। अवनी बड़े ध्यान से आहान को बैंडेज कर रही थी। उसे ये ध्यान ही नहीं रहता कि गलती से उसके कपड़े थोड़े से इधर उधर हो गए हैं, जिसकी वजह से अवनी के चेस्ट का थोड़ा सा पार्ट दिख रहा था। जैसे ही आहान की नज़र उस चीज़ पर जाती है, आहान का गला सूखने लगता है। अवनी अपना काम कर वापस से जाने लगती है। तभी आहान अवनी का कलाई पकड़कर उसे वापस से अपनी गोद में बिठा लेता है। अवनी हैरानी से आहान को देखती है। आहान बस उसे ही देखे जा रहा था। अवनी कुछ कर पाती उससे पहले आहान अवनी के होठों पर किस करने लगता है। अवनी अपनी बड़ी बड़ी आँखें कर आहान को देखे जा रही थी और उसी के साथ अवनी अपने छोटे छोटे हाथों से आहान के सीने पर मारने जा रही थी, पर आहान को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। आहान धीरे से अवनी का सर पकड़कर और एक हाथ उसकी कमर पर रखकर उसे सोफे पर लिटा देता है और ख़ुद भी उसके ऊपर आकर उसी उसके होठों पर बहुत ही डीपली और पैशनेटली किस करने लगता है। अगले ही पल आहान अवनी का दुपट्टा उसके सूट से अलग करता है। जैसे ही अवनी को ये एहसास होता है, वो ज़ोर से आहान के सीने पर मारती है। इस बार वो धक्का थोड़ा तेज़ था, जिसकी वजह से आहान की पकड़ अवनी पर थोड़ी ढीली होती है। उसी का फ़ायदा उठाकर अवनी आहान से दूर होती है और गुस्से में कहती है, तुम तुम कितने घटिया इंसान हो, बदतमीज़ कहेंगे। आहान के चेहरे पे कोई भी गिल्ट नहीं था। वो अवनी को बड़े बिंदास तरीके से देखता है और कहता है, तुम शायद भूल रही हो कि मैं तुम्हारा बॉस हूँ।
अवनी को गुस्सा आता है और वो कहती है, ओह रियली, तुम मेरे बॉस हो, तो सुन लो मिस्टर, तुम बस मेरे बॉस हो, तुम्हें ये हक किसी ने नहीं दिया है कि तुम किसी लड़की के साथ ऐसा वैसा करो। और एक और बात ये कि तुम तुम जब भी मुझसे मिलते हो ना तो तुम हमेशा ऐसी कुछ हरकत करते हो, तुम्हें मुझसे माफ़ी मांगनी चाहिए। अवनी को इतना गुस्सा आ रहा था कि वो एक ही सांस में सब कुछ कह गई। आहान अवनी को देखता है और धीरे से कहता है, ओह मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, ठीक है मैं माफ़ी मांगता हूँ, I am sorry. Avani Ahaan को देखती है, उसे ऐसा लगता है जैसे आहान ने उसका मजाक बना दिया हो। उसे बहुत गुस्सा आता है, पर अब वो कुछ नहीं कर सकती थी। उसे छः महीने तक यहीं पर काम करना था। वो कैबिन से बाहर जाती है और अपने कैबिन के अंदर चले जाती है। आहान बस मुस्कुराता हुआ उसे देखे जा रहा था। तभी वो अपने बालों के पीछे अपना हाथ रखता है और कहता है, जब भी तुम्हें देखता हूँ खुद पर से क्यों मैं अपना कंट्रोल खोने लगता हूँ। टू बी कंटिन्यूड, क्या होगा आगे, अब क्या करेगा आहान इन छः महीने में, क्या क्या तरीके से वो अपने को तंग करेगा, जानने के लिए सुनते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।